कि अगर मेरे वाले साब यहां जिन्ता होते तो मुझे अपनी बेटी की शादी भाग करने की जोरा अजना होती कि जब एक एक चीज मैं यहां से उठा कर गाड़ियों में रखा पैक करके मैं एमर्पुरिज दूर लेगा अपनी बेटी का चहेज और भी आज दिने संडे का बच्चे सारे घरे नाश्टा हमारा हो गिये और आपका नाश्टा कैसा राज और भी हमने रात को बनाए थे मुंग्रे चिकन आलू तो अच्छा सालन बना इनको पहले पसंद नहीं था आप यह शौक से खाते हैं और भाबी से का के आप जो ना घर बेज़ना चाहते है तो भाबी नेकं दो बना लें यहां पर मैं भी खा हूँगी और आप едको बना ली यो रात को माशालले ला भाबी ने भी खाया हम सबस्तान ना टेस्टी बनावा तो अब्हीभी हमने नाश्टा कर लिया है और मैंने आज रूम की सफाई कर लिया तो बाहर का ज़ड़ जब मैंने फौजिया से काया कि अजब लगा हो अजब घर हो और मैं जाओं अब खानपुर जाओं यही बात गोई है अब जाए अपनी मर्जी से आओंगी भी अपनी मर्जी से पिर हाँ मैं आपको सारी बाते कलियर कर दी है अभी आपकी मर्जी जाए या ना जाए वो आपकी मर्जी है इंसानी अपनी इज़त से उपर जाना किसी की इज़त नहीं होती ठीके आपके वाले सामने जो हमारी इंसल्ट पूरी ब्रादरी में की है कि अब मैं जहां भी जाता हूँ हर कजन जो है वो यही बोलते है कि आप अपने अपनी पहली खुशी थी अपने घर क्यों नहीं की तो मेरे पास कोई अलफाज नहीं होते कि मैं उनको जवाद दूँ बस मैं बात को ऐसे गुमा फिरा कि आदम को यही बैसे दे देता हूँ कि मेरी बेहन ने ये रिष्टा क्या दास्तारा ने तो उसकी खुशी थी कि मेरे बच्चे भी छोटे हैं तो मैं फात्मा विरी शादी अपने घर करती हूँ तो मुझे भी खुशी होगी तो यह बात को मैं गुमा फिरा कि ऐसे हर अदमी को बता रहा हूँ बागी पूरे यूटूब फ्रमली के सामने सारी बात सामने है कि यह जो हाज साब है इनकी वज़ा से मैं अपनी पहली खुशी जो थी वो अपने घर नहीं कर सकता और जब मैं वहाँ पर गया तो मुझे ऐसा यानी फिर हुआ ठीक है मा भी थी, बेहन भी थी, साजित भाई थे, अपने बच्चे थे, मामू थे, कजन थे, सब थे लेकर मुझे वहाँ कोछ ना अकिला पर मैसूस हो रहा था पता नहीं क्यों, क्योंकि यहाँ अपना घर में अगर खुशी होती, सारे यहाँ पर हमारे दोस्त, रिस्तेदार, अजीज, सब बाते और सारी बाते जो ना एक तरफ, और हमारे हां के अस्टा गया था तो वह चला गया भी और सारी बाते मैं आपसे कहा रही हूँ, एक तरह मुझे इस बार जाने दें अबू के पास आज के बाद अगर अबू ने ऐसा कुछ किया तो मैं नहीं जाओंगी मैंसे जिंदगी नहीं मैंसे आपसे पहले बात किलेर की थी कि जब अबू आ रहे थे सौधिराब से, आमा के सामने आपके सामने बात कहीं थी कि भाई वो आ रहे हैं बज़र्ग हैं हमारे घार में बैठे या पने घार में बैठे, उन्हें हम इत्रा इज़द देंगे इन्शालदा कि वो अपनी जो भी वो खिशंद क्रें उनको गुषी बना के ताजा देंगे कोड़े धुले वे दिले नियों भो तो हमारे वाले देने हमारा हक बनता है फर्ज बनता है तो हमने मैंने आप ने जाजोँ ने किनी उनकी इसान ती और ये हमारा हक भी बनता है ये हमने कोई उनके उपार कोई एहसान नहीं किया ठीक है लेकिन मुझे दो किस बात का हुआ है कि रिष्टा उन्होंने खुद किया है ठीक है रिष्टा भी उनकी मर्जे से हुआ अच्छा और उसके बाद जब हमने दौा खेर मांगी वो भी उसमें शामिल थे ठीक है अच्छा उसके बाद उन्हें अच्छानक से क्या हुआ कि हमारा खाब जो है मेरा सारा तूट फूल कर दया हुआ अच्छा कोई नहीं हमारे खुशी होती तो वह पता नहीं कैसी होती जो मैंने स्कूचा था अच्छा जो होता है ना उसका रसीब था मेरे बेटी का हो गया है मैं उससे भी मुक्मिन हूँ हमसे जितना हुआ हमने अपने खुशी बेटी की की लेकिन मुझे यह समय नहीं आ रहे कि यह बड़े होकर हमें तो समझाएं कि भी यह काम ऐसा नहीं है ऐसा है तो यह उल्लट हमें जनली उने मैसे दि पहर्णी जाँगा बाकि अगर आप अपनी मर्जिस से थे पास में तो नहीं जाओँगा ठीक है हा अमा का घर आती हैं तो अमा को मिलने जाएंगे जरूर क्योंह मरी माँ है जरू है सबसे मेरे लिए बेस्ट यानिके मेरे दो जहां की मालेक है उन से मिलने के लिए तो मुझे कोई नहीं रोक सकता बाकी रहा हाज साथ का सवाल तो हाजी साथ ठीक है बहर जैसे मिलते हैं दुन्या के सामने अदब से ताजिव से उन्हें अभी मिलते हैं जावी बहर मिलते हैं लकिन दिल मेरे उनके लिए कोई महोबध अभन मही रही ठीक है क्योंके अगर आप किसी के बस मेरे पास अभी अलफाज नहीं है और अगर आप का दिल करता है आपके वालिद है तो आप जाए मैं आपको नहीं हो सकता ठीक है आप बिला खुशी जाए पर इस बात का मुझे दुख रहेगा कि मेरे इस दुख सुक में आप मुझे छोड़ दे जा रही है मेरी एक बाद आप जहें में रखे जाए आप पिर यह क्या बात थी कि मैं अपने चलो उन्होंने जो किया उस वक्त पिर आजैंगा मैंने जी एक पीका को य дав ऐसे मुझे मुझे पता है no कि ज़ब एक एक नहीं है अपने बाते यहां आपने अपने आपको को हमसे जुधा किया है हम आपके सामने नहीं कि बड़ी रेस्पेक्ट करते हैं लेकिन उन्हों हमारी रिस्पेक्ट को जो हैंना किसी काम का नहीं समझा मेरे बच्चों को जब रात को उन्होंने धक्के दिकर मार के घर से बैनी काला मुझे पता है मुझे तकलीफ हुई है अच्छा कोई नहीं अम्मा का भी घर है ना उनका घर है हक जो नहों का बराबर है अब आप देख लें उनकी अपने बेटे हैं उनके कितना अपने वालित की रिस्पेक्ट की उसके अपने बेटों ने उसकी रिस्पेक्ट नहीं की मैंने उसकी रिस्पेक्ट की है उसका यहाक नहीं बनता था कि वो मेरी खुशी को ऐसे तोड़ फोड़ कर उसने निशाना बन नहीं है यह रहे हैं। का क्या हूआ भा जो मैझे बिबार ख़िसक्डना कर ड्रह अधिक है है कि हर दोग सुख में अनों के साथ्ट खड़ा हूँ लेकि नें अनुquila अदने यज़ उसलग्वास करें कोशिश की जाब उने मेरी इज़त रीकिσे मैं उनकी बड़ी बैड़ी हुफ़ए मैं उनकी कितनी इज़त करती थी आपको पता है आपके सामने है लगन अब लोन मेरी नहीं मैरी भी बच्का एक वर जाने तो आप मुझे लगता है वह बन गए तो हमें उनने माफि जाए हमारी जा एक वर जाने दो पास मैंने आपको सारी बात कर दिया है अब जाए जो जा एंचे जो नहीं हो सकता तो अपłę पहले तो थाकि मैं अपने अबू के घर जाओंगी अब मैं कहा जांगी बत आप आपके साथ खुशी से अपने बच्चे आपके सामने आपके साथ वक्त गुजा रहें ना अगर आप हमाली इस खुशी को फिर से तोड़ने जाते हैं तो ठीए कही है आप मुझे इस बार इजाज़त दे दे मैं उनसे मिलती हूँ अगर इस बार भी उन्होंने गुसा किया मुझे से नहीं मिले मुझे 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 बुरे दिन थे ऑच्छे चोटे से बड़ा करते हैं माबा अब हम अपने बच्चों के कितनी देखबाल करें जब बच्चों से गलती होती है तो परे देन माफ करती है और उनसे गलती हो तो मुझे भी उन्हें मैं उनसे सोरी करती हूँ वो नहीं करें मैं उनसे सोरी करती हूँ और वैसे भी आपके सामने उनके वो इस मेसेज है उन्होंने मुझे रोकर जो रखा कि मुझे माफ कर दो, कहा है आपके सामने के नहीं, मुझे इस से अब कोई फर्क नहीं परता, और मुझे मैसेज लगाना नहीं आता वो इस मैसेज नहीं, तो मैं लगा देती कि अबू रोक मुझे माफ कर दो मैं तुम से माफी माफ़ है आपको पहले भी जानी ज़र नहीं एक आदमि के चेहरे के उपड़ने पकाड़के एदा से चपड़े लगाओ इदा से सौ चपड़ लगा के फिर उसका इक गिरे बाद छोड़ दो फिर गहोजी मुझे कि मुझे माफ कर दो ठीक है तो यह तो वही बात हुई ना बेश्टी का लिए अगले एक इंसान की पर उसे माफी मांग लिए अच्छा वो बुजर्ग हैं शुगर के मरीज हैं अगर आपके अबू मेरे साथ ऐसा करते तो मैं उनको माफ मैं मैं माफी मंगती हूं से मेरे अब भाने का आपको अब किसी कभी किसी के साथ कूई जाती नहींगी है पूरी कव्य फूल सकते ए मेरे ने किसी के साथ कोई कभी बत्तमीजी कियो तो मैं अभी भी माफ्य मंगत coral मेरे वाले साहब बहुत ही अच्छा भी नहीं उन्हें आपके साथ तो मैं नहीं हूं बच्चे नहीं आपके साथ मैं क्या पूछ रही हूं आपसे और आप चले इस पार जाने दे मुझे कोई नहीं अगर उन्हें कुछ हो जाता या हो गया तो मैं अपने आपको कभी माफ नहीं कर सकूँगी गयर पूछ क्या शिकायत करें हमें तो अपनों नहीं लुटा एक भाई था भो भी नहीं आईसा दे अच्छा वो तो बात की बात है हर किसी के बच्चे है आपने तो कहा था नव नहीं है तो कोई नहीं कोई बात है वैसे बोलते हैं ना जिन्दगी में अकेले आए और केले जाना है कोई किसी के साथ नहीं जाता यह दुनिया बस ऐसी है अब भाई को छोड़ें बाक्यों को छोड़ें मुझे मेरे बात का चाहता हूँ मेरी कोई नहीं करता है मैंने किसी के साथ कोई जाती नहीं जी मेरे साथ कोई खारा है कोई बात सबेर कर रहे हैं सबेर का पाल अमा गेतिया के मिठा होता है hai are you हपी अभी लोग बने क्या क्या है अब जी आपके दूसरे भप फूम सब्सक्राइब नहीं ही जानने पार बंद में। उन्हें पहले कुछ कम बातें की थी लोगोंने बतौदना देख रहा है ज़ा रहा है कि हमें जोना अपने खर्च पर इस सब कुछ लिया है और बेटी को दिया जो हमारे पास हस्पे तव्फीक थी हमने दिये हमें तोनों ने भी रोका था कि आप इतना ना दे कुछ भी ना दे बस थोड़ा सा जो है जो ने पहनने के कप्ड़े और दोधे जो тि भी आप से बनते लेकीर किने लेकर ने एक छीज जो ज़रुरद कि थी दी बर्तन बी दी कपड़े भी दी जूलरी भी थी आपने वकार फैमिली से पांच लाक रुपए जहज के लिए हैं ओंगता हूं मैं अपनी बेटी गभाएं से लिए तो समझ लें कि मुझ जैसा बेगारत अपनी आपने कभी नहीं दिखा होगा और हमने किसी से भी नहीं लिए जहाज के पैसे नहीं हमने सितारा से नहीं हैं मेहनत से अपने हलाल की कमाई से अपने बचों की शादी पेड़ी किये और आपके भी करूँ हैं चाला तो यह इस तर और आगे भी कुछ बच गया तो वो भी नचला उतार देंगे और कोई नहीं हमने अपने खर्चे पे लिया सब उनका जो भी सामान था बाकी बच्चों का था घर का था जो भी हमने दिया वो सब हमने अपने खर्चे पर ही दिया किसी से एक रुपाया जैसे नहीं लिया सब है नारी होगी ठीक है इस बार मुझे जाने दे आज के बाद अगर उन्होंने कोई वीडियो बनाई या कुछ किया तो आज के बाद मैं करूँ मैं उनसे कभी नहीं मिलूगी वैसे लोग बोलते हैं ना कि जीते जी कोई कदर नहीं करता है मुझे अन्ची जनमन्जील आयला के बहुत अच्छे थे हमें माफ कर दो ये था वो ता उससे बहतर हैं मैं माफी मांग लूँ जयादTी मुझे पता है इनकी है मैं मानती हैं लेकर फिर भी मैं उनकी बेटी हूं बड़ी बेटी हूँ तो वह बुजर हुए यही चीजे अनुनों जो दिल को लगाई हुई है जहन में बिठा आसकते हैं पिर मैं वापस आऊ चलो ठीक है दिल से कह रहे हैं चलो शुकरिए आपका और भी यह हमारी वीडियो है कुछ पे पिछले संडे की तो आज भी संडे है ना फुरुक सार आज भी यसमिस की बच्ची हाँ मिस बुलाएंगे आचा तो यह मेरी वीडियो है जब अमा आ रही थी पिछले संडे को तो जो आज है आज भी संडे है तो यह वीडियो उस दिन भी अब्बू की काफी ज्यादा तबियत खराब होगी जैसे अभी एक दो बार हुई है यहां पर भी होगई है दो बार ने देता खैर इन्होंने कहा कि आप जाएं मैं गई मैंने पाउंग पकड़े माफी मांगी मेरे साथ भाई जमील ने भी पाउंग पकड़े माफी मांगी के भी आप जो ना डेली मुझे बुलाते हैं और कहते हैं कि मैंने यह किया उसके साथ मैंने यह किया चोटी सीती ऐस से बढ़ा किया फिर उनको बच्चों के साथ तो वो भाई जमील मुझे डेली का जहां आते या फिर कॉल करते कि नहीं आप ना मेरे कहने पर ना एक बार उनसे माफी मांग ले फिर आशा की कॉल आई कि आप आओ और अबू से आके माफी मांग लो तक्रीमा रात के एक बजे कॉल जब अभू की तقी तब नहीं खराब थी पहले का आईशा ने मुझे का कि आप आओ माफी मांग लो जब अभू की तब आएशा ने मूझे कॉल नहीं कि कि अभू कि ये हाला थे और तौ आ जब arch जाओ जिन्दगी का पता नहीं बाद मैं ये मत कहना के मुझे नहीं बताया था और पहले जब अबुकी तबियत खराबी मैंने सब को भाई दोनों को कॉल किये और एशा को किये कि भी मुझे बात में मत कहना आपने आना है तो आ जाएं तो यहांपर जयाना मैं गई थी उनके पास लेकर उनोंने नहीं का उनोंने आगे से इतनी इतनी मुझे बाते सुनाई बहुत ज्यादा पिर आपको पता है कि दिल मेरा भी बहुत ज्यादा दुखा होता और मेरे हस्मेर की नहीं जाने दे रहे थे तो अभी मैं कल गईूँ दुख सुनाते हैं उनके समने संदूने दुख सुनाते हुए, कि हाँ से किलाओे, कि कैसे इने पालोगी, बढ़ा करोगी, कहां इनके रिश्ते करोगी, यही माशर और यही ब्यादरी है, तो कहने का मकसद यह कि लोग ना दुक में देख सकते और ना ही सुक में बरदाश कर सकते हैं लोगों का कोई नहीं अपनों का ही अब तो मुझे लगता है भरोसे ही उट गया तो जहां पर मैंने अपनी बच्चें को गली से बाहर नहीं जाने दिया जैसे पढ़ाई करके हुर्पाभा की शाधी तो मैरे सब रिष्तेदार हैं मेरे कजन नए हैं मेरे मामू सभ है कि हमने फात्मा को लेके जाना 올 ह surroundings कि हमारे होता है कि बैटी को लेकर जाते हैं दावाद के लिए एक दो दिन सब लेकर जाते हैं कि भी हमारे घर रहेगी रुके गी तो ह हमारे पुराने जैसे कुछ साल अभी भी है. हमारे रिष्टेदार हमें अभी भी है. वहां से अम्मी ने कहा कि आपके बच्चे नहीं गए बेटिया नहीं गए मैंने कहा नहीं अम्मी घरी है मेरी बेटिया नहीं जाती मेरे कजन की शादी थी फिर भी मेरी बेटिया नहीं गई थी अम्मी ने वहां से कॉल की नजमा ऐसे नहीं करो बेटियों को जाने दो बंदार होंगे तो वो च transf मुझे नहीं अच्छी लगती कि मेरी बीटियों को कोई बुरी नजर से देखे या पिर मेरी बीटियों के पर कोई बात करें ये चिद बुर्दाश से बर दाश नहीं होती और मैंने आज तक अपनी बीटियों को घर मेंरखा अКब से महाम भी बाहर नहीं जाती जैसे मैं भे देती थी चौलिस्तानी भेनों किसे दूद लेने के लिए या शेहर भे देती थी तकरीबान दो साल होने वाले महाम को मैं बाहर नहीं भेती किसी के घर महाम भी घर में अब रहती है स्कूल स्कूल से घर उसके इलावा जो हमारे बंढर्ब्द को तो जितना इन्सान चाताना है कि मेरे उपर बात नौ जितना भी साफ गियमकरों साफ पोश ना उसके ओप छीनते आतेया हैं कोई और गिरा है ना गिरा है लकन अपने जरूर उसकी स्फञेद पोश लिबास नहीं देख सकते चीटे जरूर गिराती है तो आज तक मेरे उपर किसी ने बात नहीं की नहीं भ्यादरी से नहीं रिष्टेदारों से नहीं हक हमसायों से मेरी बेटियों के उपर आज तक अलहमदल्ला कोई गलत बात नहीं उठी है और नहीं हुई है तो अब जब मैं गहीं कुरान पाक वाली बात जी तो मैं वहां पे बहुत ज़्यादा रोई हैं मैंने का पता नहीं मेरी बेटी का कसूर क्या था शायद मैंने उनको घर में बंद रखा आजाद महोल नहीं दिया देती जैसे औरों की लड़के अपनी मर्जी से जा रही है शौपिं आरे मैं कहूं कि मैं ज्यादा अमीर थी नहीं मैं गरीबी शुरू से अपने बच्चों को जहना ऐसे भी उतार चड़ाओ जिन्दगी का इसा है गरीबी अमीरी जहना देखका नहीं आती तो बच्चों को हर चीज सिखानी चाहिए जो लहम दुल्ला मैंने अपनी बच्चो होती है उसके अबू की इन चीजों के बावजुद भी मैंने उनसे माफी मांगे उन्हों नहीं का उन्होंने बस इतना मुझसे कहा कि अगर मैं आपसे सुला करता हूं मेरा गर कराब होता है अच्छा फिर बाद में कहा कि मेरे बेटे नाराज हो जाएंगे यानि एक एक ची भी मैंने इतनी कमांड का बीज होता है वो बहुत महंगा लिया था तो मुझे तो इस बार फैदा होना था वो तो आपके अबू ने चीन ली तो वो रोजी रोटी अल्ला के हाथ में बंदों के हाथ में या रिस्क अल्ला पाक की जाद देती है आप मेहनत करो तो मट्टी भ करते हैं बचे भी हमारे साथ हमारी याल्प करते हैं तो अल्हम्दल्ला मट्टी भी सोना गलती है जब आप मट्टी में न मेहनत लगा के पसीना बाते हो काम करते हो अभी गर्मी आएंगे भी लोग मुझे कहते हैं आप काम नहीं करती है यह वो तो अल्हम्दलिल्ला मैं ज गास काटना है और कुछ नहीं है तो गर्मियों में हमारा काम स्टार्ट होता है बीजाई कटाई और कमांड की रहाई और घास काट के लाना कमांड होते हैं वो चीज़ हमारी गर्मियों में होती है तो इन्शाला मैंने कभी फखार नहीं किया जो भी तकलीफ हो कुछ हो मैं ब काथ अभी भैद्रिये कि ही कह रिए कि अभा ने ह intuitive कर दिया वो कर दे को कहीं हाल पर नहीं और भाद जब जाये उनके पास आपकी बैटी ने हैं आपके साहथ घलत कर दिया तो वो था लाकी और अजाद पाख लेए तो जमीन जहना इसằng वह ना और जबान जाना मुसल्मान की जबान होती है तो इन्हों ने चाव कि नई भी मुझे जह忍ा तीन साल यह हमारे जो अनаю चले गए तीन साल का इन्हों वो इस्टाम वगेरा कुछ नही था तो इन्हों ने झावकर धें नेई भी मैंने जमीन अब किसी और को दे दे दीजिए अब खत्म करो यहां से फिर जब अम्मी आई और जो है ना अभी जो है ना मेरे हस्बेंट जाते रहे हुदार तो उन्हें ने का कि एक लाग तीस हजार पर मैंने रेंट देना है अभको जहां पर फिंटालिस पचास पचास हजार था आप एक लाग तीस प हमारा इतना नहीं आया कि हम जितने भी काफी कर्स हमारा बचा हुआ है तो भी अभी ऐस ताइसा उतार देंगे इंचाला तो वो मेरे हस्मेंड इस बार जो हैना मुस्ताजरी जमीन रखी है रेंट पर इस बार जो हैना इन्होंने वो पकेश टाम पेपर वगारा वो कितने दिनों से मेरे पास आ चुके हैं तक्रिमां तीन चार दिन हो गया उनको आए हुए लेकर मैंने यूटूपर नहीं दिखाया आप्बी जो अब्बू की हालत है कलको ये ना हो के ये लोग कहें कि इन्होंने जबर दस्ते टाम पेपर या पी जमीन रखी तो यहां पर मेरे कज़न जो सज़ादे आ है होंयों अज़ादें सब को पता है कि इन्होंने अपनी मर्ज.शली से जमीन दिये मैं और पैसे भी पेपर की हद तक है तो काफी लोग मुझे गंदा कर रहे थे कि आपने बाप की मैं मानती हूँ मैंने कुछ गलती हैं कियोंगी तो उसके लिए माज़रत अगर आप मेंसे किसी का दिल दुखा तो उसके लिए माज़रत लेकिन एक बाप होने की खातर उन्होंने पेपर को हमेदी हो रहे तीन साल जो उन्होंने जबान की थी वो चले गए वो खतम हो गए तो कुछ नहीं होता पैसा ना आनी जानी चीज़ है अगर वो अकेले हैं उनको इतनी पैसे की हैं मैं तो हमारे तो माशालला से साथ-आठ बचे हैं, घर मवेशिय हैं हमारे घर, मकान की च्छध भी मजबूत नहीं है तो उनको शोचना चाहिए था भी मेरा दामाद इतना कफ coupon मेरी बेटी इतना करती है सब इतना मेरा खेता मेरा ख्यार रखते हैं ऊन्हें सोचना चाहिए था चाहे मेरे बाप हैं या फिर जो भी होता है उन्हें सोचना चाहिए था कि भी इनका भी घर की चछत मदबूत नहीं है चलो हम उनको उधार ही दे देती हैं चलो तीन तीन चार चार लाग करके अबा से कह रही हूं कि आगा दे देते हमें कि चलो आप जो आप जो ना इस बार आप अपनी अच्छी सी च्छत बनवालो और आप ऐस्ता ऐस्ता मिल बांट के हमें उधार ही दे दे देते के एक दो रूम आप बनवालो जहां पे आपके बच्चे है और आप सकून की नीद सो सको लकिन नहीं यह चीज़े नहीं उल्टा इन्होंने देखा कि भी अब यह अहमियत नहीं है भई आज जैसे बोलते हैं बाप बड़ा ना भाईया सबसे बड़ा रुपए है और मेरे हस्बेन उस दिन रोए बहुत ज़्यादा मैं भी सात में रोई कि हमारी ना ही गलती थी ना हमारी बेटी की गलती थी अबू जितना भी मैं फात्मा को गालियां तो इस तरह का जी करना सिखाया ना कि किसी को कोसना गाली देना ये मेरे बच्चों में मैंने यादत भी रखिया कि आपने जो भी आपको गाली दे रहे गलोच आपने जी बोलना है आगे तो बस कल फिर फात्मा की भी रात को कॉल आई तो मैंने बता है आपकी बाजी भी रो रही थी मैं भी रोई बहुत ज्यादा तो अल्लापाक आपको खुश रखे क्योंकि फात्मा की हमने आमीन रोकी हुई थी कि अम्मा सोधिय रब थी आएंगी महाम और फात्मा की आमीन करवान थी पिर अम्मा इदार आई तो हमने सोचा अचा सितारा आई चाहे पिर करवाते हैं पिर सितारा आई चलो हमने सोचा अब गर्मी है अब जब शादी से पहले करवाते हैं तो इन्होंने ये कर दिया फिर हमने सोचा चलो शादी होगी यह शादी से जब आएगे न इसलामाबाद से यहां पर रुकेगी फिर आमीन करवाएंगे कुराश शरीफ का एक फर्ज है हमारे उपर वैसे कुराश शरीफ का हम जितना भी दे सके ना हदिया वो कम है तो एक होता है थोड़ा सा कि टीचर भी खुश हो जाती है उस्तानी भी खुश हो जाती है कि बच्चा पढ़ा है तो तालीम ली है तो मुझे से शाबास भी ले रहा है इनाम भी बच्चों को होता है कि बई कोई पास होता है तो उस्ताद का भी हक बनता है तो वो हमने रखा लेकिन बस अब जहना गर्मे में इन्शालला इन्शालला ये उपर मेरे उपर ना बहुत बड़ा मुझे लगता है करज है ये कुरान पाक की आमीन वाला तो इन्शालला आप जब फात्मा आएगी ना तो वो करवाएंगे तो बहुत ज़्यादा तकलीफ होती है जब अपने ही बाते करने पर उठे ना इसलिए मैं अपनी बच्चे को कहीं हाँ सितारा के घर मेरी बच्चे जाती है एश्या के घर भी इतना नहीं अभी मेरे खांसे दो से तीन बार मेरी बेटियां गियोंगी मैं साथ थी और साथ वा उठकर बाते करना शुरू हो गए तो इंशाला आपसे और हाँ मैं हस्पेंट के साथ अगर जिद ना करूं ये चीजे ना करूं पता है क्या फिर कल को मुझे ही कहते हैं कि आप घलत थी वो ठीक थे या आप ठीक थी वो घलत थे तो हम दोनों को साथ साथ चलना है जिन्गी ये नहीं कि हम एक दूसरे के साथ रहना नहीं चाते बात नहीं करना चाते या फिर हम जगड़ा करना चाते या यूटूब पर लाना चाते नहीं नहीं हर घर में मसले मसायल है अब मैं आपको बताने बैटू ना तो आप कहेंगे है अगर मैं आपकी सुनने बैटू ना मैं पिर आपसे कहूंगी कि है आप कैसे रही जी रहे हैं रहे हैं तो यह हर किसी के घर में है यह नहीं कि किसी के घर में हर किसी के घर में है हमारे हैं बोलते हैं कि किसी को सुनाने जाओ ना अगले की सुनके ही बंदा परेशान हो जब ही यह मुझे से ज्यादा दुखी है तो बं जमीन जो हैना दोबारा त्रिपल पैसों के उपर जो हैना अभी पेपर की एहमियत थी जबान की नहीं थी वो हमें मिल गई यह वापस वो हमने फारुग ने का बस छोड़ दो आप नहीं दिखाओ यूटूब पर लोग क्या कहेंगे मैंने का कुछ नहीं तो इन्शालला अभ अभी तो हमारे भी जैसे ना किसमत बदलेगी कभी तो हमें भी यह घर बनाने का मौका मिलेगा फिलाल तो जो इस तो जूँ में हैं के भी आगे बढ़ें और कुछ हो हाथ में तो ही जगा का हाथ यह नहों के यह भी चछत खराब कर ले च्छपर भी उड़़ जाए और पै अगर मैंने कुछ किसी का दिल दुखाय तो उसके लिए भी माज़रत तो अलाहाफिज भी अपनों से ज्यादा तो मुझे लगता है आप नहीं हमें एहमियत दी है तो आप सब का बहुत ज्यादा शुक्रिया अपनों से ज्यादा आप सबने हमें सपोर्ट किया तो इसके पारमी का है तो इन्शाला मैं क्यूने करूंगी तो आप सब मुझे कमेंट पर बताएगा कि मैं इन चीजों से जोने एक वीडियो बनाऊंगे इन्शाला इन्शाला अल्हाफेज और भी आप सबसे एक ये भी बात करने है कि सितारा ने हमारे साथ जितना अच्छा किया जि हम लोग गए थे या फिर फात्मा को लेकर किस मुझे हम लोग घर आते ये सब सितारा की वज़े से हुआ है और हमारी मरते दम तक मेरी और मेरी बेटी की हमारी पूरी फैमली की स्पोर्ट सितारा के साथ है और यह उन्होंने हमें जैसे कोई होता है कि खरीद लिया तो सिता ये अपने खर्चे पर वो शादी का खर्चा उनका था बाकी जो सामान हमारा यहां का था सब जहना हमने वहाँ से एक रूपिया नहीं लिया तो वो वाला सितारान मेरे घर उगी तो वह खर्च जोना टोटल मैंने करना है फारूख नहीं नहीं आपको पहसे दूंगा तो ये ञन्हें सीतारा ने हमसे एक रूप्या भी नहीं नहीं ने किया है और उसको लाप्तक इतनी तरक्गी दे काम gratuit दे ला करें उसके बचके जहना उसके बजीद दे करें लाप्ध उसे बहुत उचाही पर लेकर जाय सीतारा करें उसके बचे उसका सर फखर से बुलूद करें जैसे कल मुस्तफ़ा ने जाना मस्जिद के बाहर पतीसे वाले बज़र्ग से पतीसा लेकि एक मिसाल कैम किया वैसे भी माशालला माशालला अल्ला पाक नजरे बच से बचाया है उसने अपने बचों की तर्बियत इतनी अच्छी की है बहुत ज़्यादा उनको हर किसी का जैसे हम लोग जाते हैं मामू के अपनी जगा कदर करते हैं मेरी अपनी जगा करते हैं अमा की अपनी जगा करते हैं अपने जैसे उसके साजिद भाई के रिष्टेदार हैं उनके अपनी जगा के जगा पे कदर करते हैं सब की कदर क भरी है उनको देखकर उनने सीखी भी है क्योंकि जब वालदान घर में ऐसे काम करते हैं तो बच्चों को भी सीख मिलती है तो यह चीज़ माशाला सितारा के बच्चों को जहना लापाक नजरे बद से बचाए सितारा को भी साजद भाई को भी और उनके बच्चों को भी कि उ में विरासत में आ रही है, ये चीज़ एक एखलाक, प्यार और यहीं चीज़ें यहां है तो ये एक अच्छी बात है कि सितारा ने कभी जो एना किसी चीज़ पे घमड नहीं किया घरूर नहीं किया वो जैसे खुद साधा थी आगे माशालों उसके बचे भी आसा तो ये होता है किसी के पास पैसा आता है वो रिश्टेदारी भूल जाता है अपनी लिहास भूल ज जाता है किसी की कदर करना भूल जाता है तो ये चीज़ जैए है कि अपने हिसाब में कोई Rank मिट ना करें किया आपने सितारा के बजह से कोई बात किया ये सब इखना है कि उन्चाललह – में वीडियो अपलोड करने से पहले नहीं नहीं का ये चीज़ आपसे कलियर कर दू हम हमारे उपर कोई इस तरह की बात न करें और नहीं सितारा के उपर तो यह चीज़ बस मेरे अबू के उपर थी जो मैंने आज जो आप सब को सारी बाते क्लियर कियें